एक रिक्वेस्ट सबसे, दूसरों की हीलिंग करना थर्ड लेवल के बाद, दूसरों की हीलिंग करना थर्ड लेवल के बाद में, अपनी फैमिली की हीलिंग करना सेकंड लेवल के बाद। सेकंड लेवल के बाद अपनी फैमिली की हीलिंग कर सकते हो, इमीडिएट फैमिली की। अगर उनकी भी हीलिंग थर्ड लेवल के बाद करो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि थर्ड लेवल में आपको मास्टर सिंबल सिखाया जाएगा जिससे आपका ऑरा सुपर तरीके से लॉक हो सकता है। उसके अंदर कोई भी डार्क एनर्जी या कोई अनवांटेड एनर्जी इंटरफेयर नहीं कर पाती। तो पहले थर्ड लेवल तक अपने आप को प्रोटेक्शन में डाल लीजिए, उसके बाद दूसरों की हीलिंग करना। थर्ड लेवल तक पहले अपनी हीलिंग कीजिए, अपने आप को स्ट्रॉन्ग कीजिए। ये मेरा सलाह है, मेरी रिक्वेस्ट है। बाकी आप लोग समझदार हो, जो करना है वो करना। मैं तो हीलिंग सिखा के चला जाऊंगा, आगे आपकी मर्जी। मेरा काम है आपको बताना कि कहां गलती हो सकती है। जब आप दूसरों की हीलिंग करते हो तो उनका ऑरा एक्सचेंज कर लेते हो। जब ये काम हो गया ना, तो हीलिंग करते हुए दूसरे का पेन आपकी बॉडी में आ रहा है, आपको बार बार अनहेल्दी फील होगा किसी और की हीलिंग करने के बाद। आपको बॉडी में सेंसिटिविटी फील होनी शुरू हो जाएगी, हर वक्त आपके हाथ पैर गर्म हो रहे हैं, सिर में चक्कर आ रहा है, थर्ड आई पे टिंगलिंग हो रही है, बॉडी में पेन फील हो रहा है, स्पाइन पे पेन फील हो रहा है, ये सब काम होने शुरू होते हैं। तो इनको यदि अवॉइड करना है तो अच्छा ये रहेगा कि पहले अपने आप को पूरी मजबूती दे लो, 41 डेज तक केवल अपनी हीलिंग करना। लिख लीजिए, 41 डेज तक चालीसा पढ़ते हैं, चालीसा, हनुमान चालीसा, शिव चालीसा, ऐसे ही हीलिंग चालीसा, हीलिंग चालीसा पढ़ेंगे और इकतालीसा पे दूसरों की हीलिंग करेंगे।